Hello and welcome back dear students. जैसा कि हम लोगों ने लास्ट सेशन में स्टडी किया था कैसे हम अपना एक्सेल शीट जो होती है, आपकी SPREADSHEET जो होती है, उसके अंदर डेटा कंसोलिडेट कर सकते हैं एंड जो आपका पर्टिकुलर कॉलम है या फिर आपका रो है, जो कंटिन्यूस सेल्स होती हैं उनको कैसे हम उसका रेंज नेम दे सकते हैं। ओके, और फर्दर उस जब कंसोलिडेट करते हैं तो जो रेंज नेम हम देते हैं उसका यूज होता है कि आपको पूरा कंप्लीट रेंज का स्पेसिफाई नहीं करना होता है कि ए वन कोलन ए फाइव यानी कि ए वन से ए फाइव तक देना है। आपने अगर उसको नाम दे दिया है, रेंज नेम दे दिया है, तो आप उसको फॉर्मूला में यूज कर सकते हैं। नाउ जैसे फॉर एग्जांपल आपको फॉर्मूला इम्प्लीमेंट करना है, एक तो आपका यूज हो गया कंसोलिडेट डेटा को आप क्या कर सकते हो, अलग-अलग सीट्स में अगर आपका डेटा लिखा है तो आप उनको कंसोलिडेट कर सकते हो, कंबाइन कर सकते हैं। नाउ अगर उस पर कोई फार्मूला इंप्लीमेंट करना है, फॉर एग्जांपल SUBTOTAL करना है किसी पर्टिकुलर कॉलम का है, for example C D E, okay, किसी पर्टिकुलर कॉलम का अगर मुझे SUBTOTAL करना है, ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूँ कि SUBTOTAL क्रिएट करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप मैथमेटिकल कैटेगरी जो आपका फंक्शन विजार्ड होता है, इंसर्ट में जाके फंक्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास फंक्शंस होंगे, बहुत सारे फंक्शंस आपके पास होते हैं और उसमें आप डेटा जो आपका मेन्यू बार है, दूसरा आप डेटा मेन्यू बार पे क्लिक करके SUBTOTALS पे क्लिक करेंगे तो आपके पास वो फंक्शंस दिखाएगा और वो फंक्शंस में आपको SUBTOTAL सेलेक्ट करना है। एंड SUBTOTAL से क्या होता है एक्चुअली, जो हम बात कर रहे थे रेंज की, तो range in the same way आपका रेंज इन एरे, एरे का मीनिंग ये है कि कंटीजियस आपकी सेल्स को अगर आप एक किसी ग्रुप, वो सेल आपका लेबल्ड सेल है या कॉलम है, ओके, कॉलम या रो जो आपकी लेबल्ड है, ओके, उसको हम क्या कर सकते हैं, SUBTOTAL कर सकते हैं। जैसे आपने कोई SPREADSHEET में डेटा एंट्री कर रखी है, ओके, इस तरीके से, और आपने रो वाइज या कॉलम वाइज उनके हेडिंग्स लिख रखी हैं। फॉर एग्जांपल ये आपका मैथ का मार्क्स हैं, ये आपके हिंदी के हैं, ये आपके IT के हैं। ओके, नाउ अगर इन कॉलम्स में आपने वैल्यू इंसर्ट कर ली है, now you can direct SUBTOTAL of these columns here. Okay, इनका आप SUBTOTAL यहाँ पे कर सकते हैं और इन सब का ग्रैंड टोटल आप यहाँ पे शो करेंगे। तो इस तरीके से क्या करता है, पर्टिकुलर एक किसी कंटिन्यूस सेल या एरे को आपका क्या कर देता है, डेटा को SUBTOTAL यहाँ पे क्रिएट कर देता है, SUBTOTAL जो आपका फंक्शन है। और इन द सेम वे अगर अदर कॉलम है, एक से ज़्यादा कॉलम्स है, उनका भी SUBTOTAL कर सकते हैं। और अगर आपके ये SUBTOTAL वैल्यूज है, इनका ग्रैंड टोटल करना है तो आप इनका ग्रैंड टोटल भी कर सकते हैं यहाँ पे। ओके, सो ये फ़ायदा होता है आपका सब टोटल जो आपके पास कॉलम होता है उसका यूज कर सकते हो आप। नाउ जो सब टोटल डायलॉग बॉक्स आपके पास ओपन होता है, आपको उसमें डिफरेंट जो ऑप्शंस होते हैं उनका यूज़ कर सकते हैं आप अपने फार्मूला को मैनेज करने के लिए। सो आपका जो ग्रुप ऑफ एरे से यहाँ पे मीनिंग है वो ये है कि जब आप अप्लाई करते हो फंक्शन और अप्लाई करने के बाद में ओके करते हो, ग्रुप ऑफ एरे से मीनिंग है कोई पर्टिकुलर कॉलम या फिर कोई पर्टिकुलर रो जिसमें आप सब टोटल इम्प्लीमेंट करना चाह रहे हो, ठीक है। और आप उसको ऑर्डर भी डिफाइन कर सकते हो कि वो असेंडिंग ऑर्डर में होंगे डेटा या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में होंगे, वो भी आप ऑप्शन का आपके पास यहाँ पे बटन होता है, ओके, वहाँ पे जाके आप उसको चेंज कर सकते हो। नाउ जो डेटा आपके पास सब टोटल होके आता है, okay, now you can also calculate your grand total to the selected array. जो आप रिजल्ट्स आपके होते हैं, रिजल्ट वन, रिजल्ट टू, जो भी आपके सेल्स में रिजल्ट्स आते हैं रेस्पेक्टिव सेल्स में, जैसे हमने अभी एग्जांपल लेके देखा कि हिंदी, इंग्लिश और IT के नंबर हैं, तो उनके रेस्पेक्टिव जो रिजल्ट्स आते हैं उन रिजल्ट्स का आप क्या कर सकते हो, ग्रैंड टोटल कैलकुलेट कर सकते हैं। नाउ अगर सब टोटल आपको इंसर्ट करना है तो insert sub total values into a sheet, तो आपको क्या इंश्योर करना है, सब फर्स्ट ऑफ ऑल आपका कॉलम जो है वो लेबल्ड है एंड वो रेंज सेलेक्ट करनी है आपको जिस पे आपको सब टोटल फंक्शन इम्प्लीमेंट करना है। देन आप डेटा मेन्यू बार में जाएंगे, वहाँ पे आपके पास सब टोटल का ऑप्शन होगा। सब टोटल डायलॉग बॉक्स जब आपका ओपन होगा तो उसमें ग्रुप बाय बॉक्स होगा, ओके, आपको उस ग्रुप बाय बॉक्स पे क्लिक करना है एंड अगर आपका if the content on the selected column change the sub totals also automatically change and recalculated. ये आपका बेनिफिट होता है जब आप कोई फार्मूला इंप्लीमेंट करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने सब टोटल का फार्मूला इंप्लीमेंट किया है, आप के डिफरेंट कॉलम्स है, जैसे मैथमेटिक्स के मार्क्स हैं, फर्स्ट कैंडिडेट को ट्वेंटी मार्क्स आए और सेकंड कैंडिडेट को थर्टी मार्क्स आए। फॉर एग्जांपल दो बच्चों का ही है और यहाँ पे हमने उसका टोटल कैलकुलेट किया सब टोटल, तो वो आ गया आपका फिफ्टी। नाउ फ़ायदा क्या है, अगर आपके आपको बाद में पता चलता है कि इस स्टूडेंट के ट्वेंटी नहीं इसके भी थर्टी मार्क्स हैं, तो आप इसको चेंज करते हो थर्टी, तो आपको यहाँ चेंज करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। यानी कि आपका जो टोटल है, सब टोटल है, वो ऑटोमेटिकली रिकैलकुलेट हो जाता है अगर आप कोई भी कंटेंट उस पर्टिकुलर कॉलम में चेंज करते हैं तो, ठीक है। ये इसका अच्छा बेनिफिट है। Now the calculation calculate subtotals for the box, select the column containing the value that you want subtotal. तो आप उसको डिफाइन कर देंगे कि आप किस कॉलम का सब टोटल कर रहे हैं एंड जो फंक्शन बॉक्स है उसमें से फंक्शन आप चूज कर लेंगे। फॉर एग्जांपल सम के अलावा भी अगर आप कोई फंक्शन इंप्लीमेंट करना चाहते हैं तो वो भी आप यूज कर सकते हैं फंक्शन बॉक्स के अंदर से। मैं एक बार इसका जो डायलॉग बॉक्स है वो आपको शो कर देता हूँ कैसा डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। इस तरीके का डायलॉग बॉक्स आपके पास ओपन होता है, ठीक है। ये आपका ग्रुप शो करता है, जैसे आप फर्स्ट ग्रुप कहाँ इंप्लीमेंट कर रहे हो उस कॉलम का नाम लिख सकते हो। एक से ज़्यादा कॉलम का SUBTOTAL कर रहे हैं तो यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे। कॉलम ए की बजाय क्या करेंगे, कॉलम बी कॉलम सी पे भी क्या कर देंगे, टिक कर देंगे। जो जिसमें आपके लेबल्ड कॉलम होंगे वो यहाँ पे आपको शो करेगा। एंड यहाँ से आप फंक्शन करेंगे यूज, SUBTOTAL का कर रहे हैं तो सम फंक्शन का यूज करेंगे। ओके, इस तरीके से क्या करेंगे, ओके बटन पे क्लिक कर देंगे तो आपका उस कॉलम का क्या कैलकुलेट हो जाएगा, SUBTOTAL कैलकुलेट हो जाएगा। इसी तरीके से आप दूसरा ग्रुप कोई क्रिएट करना चाहते हैं तो दूसरा ग्रुप भी क्रिएट कर सकते हैं। नाउ SUBTOTAL का यहाँ जो मीनिंग है हमारा वो इस तरीके से समझ सकते हो कि हम कंसोलिडेट डेटा करना सीख रहे हैं, SUBTOTAL करना सीख रहे हैं। ये फर्दर आपके काम आएगा जब आप सिनेरियोज यूज करोगे, ठीक है। गोल सीकर सिनेरियो जो हमारा मोटिव है सेशन का वो यूज करेंगे। सो लास्ट सेशन, लास्ट जो आपका नाइन्थ क्लास था उसमें भी आप लोगों ने स्टडी किया था क्या आपका एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, डिफरेंट जो फंक्शन जो हम लोगों ने यूज किए थे, मीन, मैक्स, काउंट, आप उनको एक बार रिवाइज कर लीजिए। अदरवाइज जब मैं आपके प्रैक्टिकल सेशंस अपलोड करूँगा तो आपको और हेल्प हो जाएगी ये सब, इन सबको सीखने में, ठीक है। नाउ जो आपने सेटअप किया है डिफरेंट, तो उसमें जो लास्ट वाला कॉलम है दैट इज़ योर ऑप्शन, तो आप ऑप्शन का भी अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। नाउ आप अगर अपने डेटा को अरेंज करना चाहते हो असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है, तो वो आप कर सकते हैं। So if you use more than one group then you can also arrange the subtotal according to your choice made on the dialog box option. ये आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। आप असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अपने डेटा को डिफाइन कर सकते हैं, ओके, और अदरवाइज कस्टम सॉर्ट भी कर सकते हैं। सो, इसका ऑप्शन कहाँ मिलेगा आपको, अगेन वही आपका टूल्स, टूल्स में ऑप्शन होते हैं, या फिर आपके पास जो डायलॉग बॉक्स होता है SUBTOTAL का डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है उसमें आपके पास ऑप्शंस का बटन होता है, आप उसका भी यूज कर सकते हैं। सॉर्ट लिस्ट का मीनिंग यहाँ पे यही है, जब आप SUBTOTAL डायलॉग बॉक्स आपका ओपन होता है तो उसमें आपके पास क्या होता है, ऑप्शंस जो लास्ट आपका बटन है उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास ग्रुपिंग का ऑप्शन होता है। Pre sort area according to the group का मीनिंग है कि जो हम लोगों ने पहले से सॉर्ट कर लिया है कि इस ग्रुप का मुझे फर्स्ट ग्रुप में जैसे किया कि एक एक कॉलम जो है आपका सिर्फ उसी का मुझे क्या करना है, SUBTOTAL क्रिएट करना है, तो ये आपका उसे ही करेगा। अदरवाइज आप उसमें डिफाइन कर सकते हो कि केस सेंसिटिविटी के अकॉर्डिंग करना है या पेज ब्रेक के अकॉर्डिंग करना है या हमने कहीं कोमा सेपरेटेड वैल्यू दी है उसके अकॉर्डिंग करना है, वो हम यहाँ डिफाइन करते हैं। नाउ आप अपने डेटा को अरेंज कर सकते हो, सॉर्ट कर सकते हो, असेंडिंग ऑर्डर में करना है, डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है, वो भी आपके पास यहाँ ऑप्शन होता है। आप अकॉर्डिंगली चेंज करेंगे और उसको ओके बटन पे क्लिक कर देंगे तो आपका वो जो चेंज होगा वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। नाउ जो नेक्स्ट सेशन हमारा होगा उसमें हम एक ये जो आपका सिनेरियो है, व्हाट इफ सिनेरियो, इसको स्टडी करेंगे। ओके, टिल दैट आप अपना जो यूनिट जो पार्ट वन और पार्ट टू हम लोगों ने किया है उसको रिवाइज कर लीजिए, ये आपका यूज होगा आपके नेक्स्ट सेशन में। एंड अच्छे से समझेंगे सिनेरियोज क्या होते हैं, अक्सर में इनका यूज क्या होता है। So keep studying, keep learning and share the video with your friends such that maximum students को फ़ायदा हो जाए। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you.